आप सभी का स्वागत है Jyotish Urja में। आप सब जानते हैं कि अंकों में कितनी शक्ति होती है। जिस तरह से वास्तु, ज्योतिष, ऐसी और भी बहुत सी विधाएँ हैं जिनसे हम उपाय करते हैं। उनमें से एक विधा है अंकशास्त्र। अंकशास्त्र के माध्यम से भी कई ऐसे उपाय किए जा सकते हैं। अंकों का भी बहुत बड़ा और गहरा स्थान है। अंकों से हम अपने जीवन को बहुत अच्छे तरीके से परिवर्तित कर सकते हैं, उसमें आने वाली मुश्किलों का हल ढूंढ सकते हैं और उनको हल करके अपने जीवन को सुखद और समृद्ध कर सकते हैं। तो आज अंक शास्त्र के माध्यम से क्या ऐसा उपाय है जो मैं अपने पिटारे से आपके लिए लेकर आई हूँ और आपके जीवन में परिवर्तन हो सकता है, ये मानकर आप इस उपाय को कर सकते हैं। ज़रूर कीजिएगा, बहुत छोटा सा है, इसमें कुछ भी आपका ज़्यादा लगने वाला नहीं है, पर आपका जीवन ज़रूर बदलेगा, इस बात के लिए मैं अवश्य आपको गारंटी दे सकती हूँ। इस वीडियो को पूरा देखने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आपको ऐसी ही और जानकारियाँ जो आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन ला सकती हैं, आपकी लाइफ को बदल सकती हैं, आपको मिलती रहें और आप हमेशा इस चैनल पर ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखें। आज का जो टॉपिक है वो अंक शास्त्र से संबंधित है, अंकों से संबंधित है। अंकों में जादुई शक्ति होती है और अंक अपना जादू कैसे कर सकते हैं, आज हम इसकी बात करने वाले हैं। आज का जो नंबर मैं आपको बताने वाली हूँ वो आपकी किन समस्याओं का हल करेगा उसकी पहले बात कर लेते हैं। ये नंबर है आकर्षित करने के लिए। आप किसी को भी अगर अपने जीवन में आकर्षित करना चाहते हैं तो ये नंबर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके जीवन में आकर्षण को तो बढ़ाएगा ही, आपके अंदर एक ऑरा क्रिएट कर देगा जिससे आप किसी पर भी अपना आकर्षण दिखा पाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं काम कर रहे हों, ऐसी जगह पर आपको अपना आकर्षण दिखाना होता है, परंतु एक इंसान का ऑरा अलग तरीके से काम करता है और आप ऐसा महसूस करते हैं कि आपका आकर्षण किसी को आकर्षित नहीं करता, आपका ऑरा किसी को आकर्षित नहीं करता, आपके बहुत से काम इससे बिगड़ जाते हैं, बहुत से समस्याएं इससे आपको पैदा होती हैं। तो आज का ये नंबर आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप अपने किसी पार्टनर के सामने इस प्रकार से अपने आप को महसूस करते हैं जैसे आप कमज़ोर हैं या आपको लगता है कि आप अपनी बात नहीं कह पाते या आप उनको आकर्षित नहीं कर पाते, आपकी बात का दूसरे लोग कोई मोल नहीं समझते, आपकी बात को नकार दिया जाता है, उसको कोई भी मूल्य नहीं समझा जाता, तो आप भी ये उपाय करके देख सकते हैं। ये नंबर का उपाय आपके लिए भी बहुत ज़रूरी हो सकता है और दूसरों पर आकर्षण का केंद्र आपको बनाने में ये आपकी मदद कर सकता है। जब भी आपको लगे कि कोई आपको कुछ नहीं समझता है, आपका आकर्षण काम नहीं कर रहा है, तभी आप ये उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करना कैसे है, किस तरह से क्या विधि है, पहले मैं उसकी बात कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको नंबर भी बता दूंगी। इस नंबर को जो मैं आपको बताऊंगी इसे आपने अपने लेफ्ट बॉडी पार्ट के ऊपर लिखना है, यानी कि आपने इसे अपने बाएं भाग पर लिख देना है। इस नंबर को आप रोज़ाना अपने बाएं भाग पर लिखेंगे। आप इसे अपनी बाजू पर लिख सकते हैं, टांग पर लिख सकते हैं, जहाँ पर भी आपको लगे कि आपको लिखना चाहिए या आप लिख सकते हैं, आपको उसे बाएं भाग में उसी जगह पर लिख लेना है। इसको लिखते हुए आपको लाल पेन का इस्तेमाल करना है। आप हरे पेन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लाल और हरा ये दोनों ही रंग इसके लिए अच्छे माने जाएंगे। आप इन दोनों में से किसी भी रंग का इस्तेमाल करके ये उपाय कर सकते हैं। ये नंबर इस प्रकार से है। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर भी ये नंबर दिख रहा है। नंबर है seven one eight seven eight six double nine. इस नंबर को आपने इसी तरीके से बोलना भी है और इसी तरीके से रोज़ाना लिखना भी है। और इस नंबर को लिखते हुए आपको मन में ये भावना भी रखनी है कि आपके अंदर एक चुंबकीय आकर्षण पैदा हो रहा है, आपके अंदर एक ऐसी शक्ति पैदा हो रही है जिससे आप किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। ये आकर्षण सिर्फ इसके लिए नहीं है कि आप किसी को आकर्षित करना चाहते हैं, बल्कि ये आकर्षण आपके अंदर एक अलग ऑरा क्रिएट करेगा, एक अलग तरीके से आपकी तस्वीर को दुनिया के सामने लेकर आएगा। आपका आकर्षण इतना बढ़ जाएगा कि दुनिया आपकी बात को मानने लगेगी, आपकी बात को सुनने लगेगी, आपकी बात को मोल दिया जाएगा, उसका मूल्य होगा और आप कोई भी कार्य करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको सफलता हासिल होगी। ये नंबर बहुत ही चमत्कारी है। इसे आप चमत्कारी समझकर ही लिखें और बोलें भी और रोज़ाना इसका इस्तेमाल भी करें। ये आप हर जगह उस जगह पर कर सकते हैं जहाँ पर भी आप अपने आप को दुनिया के आगे अच्छे तरीके से रखना चाहते हो, अपने आप को दुनिया के आगे पेश करना चाहते हो और आप चाहते हो कि आपके बनते बनते कार्य बिगड़े ना, आपके कार्य इस वजह से ना बिगड़े ताकि आपका आकर्षण कम हो और आपको लोग कुछ भी ना समझें। बहुत से लोगों की ऐसी बातें सुन सुनकर मैंने ये उपाय आपके लिए निकाला है। आपके लिए ये उपाय बहुत कारगर सिद्ध होगा अगर आप इसे रोज़ाना करते हैं। धीरे धीरे इसके प्रभाव आपके ऊपर होने लगेंगे। जब आप इसको करेंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि इसके क्या प्रभाव आपको मिले हैं और आपके जीवन पर इसका क्या असर हुआ है। बहुत ही चमत्कारी है, बहुत ही कीमती है ये उपाय। अगर आप इनको करते हैं तो ज़रूर लाभ मिलेगा, पर श्रद्धा और विश्वास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। श्रद्धा और विश्वास के बिना कोई उपाय कार्य नहीं करता और ना ही उस कार्य का कोई मोल होता है। तो इसलिए सबसे पहले भावना, श्रद्धा और विश्वास, ये तीनों चीज़ें ज़रूरी होती हैं जब भी आप कोई उपाय करें। आज के लिए इतना ही। अगली वीडियोस में भी आपको ऐसे ही उपाय बताने की कोशिश करूँगी। आपका इसे देखने के लिए धन्यवाद।